Sir नमस्कार,
नमस्कार,
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम Prem Singh,
Prem Singh ji, कहाँ से आए हो आप?
रावला मंडी Rajsthan से,
सर ये कौन से ज़िले में है?
श्री गंगानगर ज़िले में आता है जी।
सर संत रामपाल जी महाराज जी से नाम दीक्षा लेने से पहले आप क्या भक्ति साधना करते थे?
संत रामपाल जी महाराज से जुड़ने से पहले मैं Radhaswami पंथ में जुड़ा हुआ था। उसके अंदर मैं कम से कम मैं दस साल की भक्ति कर रहा था, लेकिन उससे कोई फ़ायदा नहीं हो रहा था।
सर राधास्वामी पंथ में किस संत से आपने नाम उपदेश ले रखा था?
चरण सिंह महाराज से।
आपको क्या भक्ति साधना बताई उन्होंने?
सर ये मैंने सब भुला दी है, जो भी उन्होंने बताई
आपको कोई लाभ नहीं मिला वहाँ से?
वहाँ से हमें कोई लाभ नहीं मिला।
सर फिर क्या किया आपने?
फिर मैं दिव्य ज्योति जागरण संस्थान से जुड़ा हुआ था, उसके अंदर भी मुझे कोई लाभ नहीं मिला और मैं कम से कम उसमें 12 साल रहा। उस दौरान ये लड़के की मृत्यु हुई और उसके बाद में पोते की मृत्यु हुई। इस वजह से मैं काफ़ी दुखी था। उस दौरान छोटे भाई साहब ने, जिनका नाम बलवंत सिंह है, संत रामपाल जी महाराज से नाम ले, ले रखा था, उनके कहने से मैं बरवाला गया। जब मैं बरवाला जा रहा था तो दिव्य ज्योति वालों ने मुझे रोकने की कोशिश की। मैंने फ़ोन पे बात की, मैं कहा भी मैं यहाँ से रुकूंगा नहीं, मैं ज़रूर जाके आऊँगा, देखूँगा। जब मैं वहाँ गया, वहाँ का माहौल देखा और मैं वहाँ जाने के बाद में पता मुझे क्या हुआ, मैं बहुत रोआ, बहुत इतना रोआ कि जैसे बच्चा रोता है। और उसके बाद में मैंने नाम लेके,
सर आपने संत रामपाल जी महाराज जी से नाम दीक्षा कब ली?
मैंने संत रामपाल जी महाराज से दीक्षा 2014 में ली।
सर संत रामपाल जी महाराज जी से नाम दीक्षा लेने से पहले भी आप अलग-अलग दो पंथों में रहे हैं। आपको वहाँ की भक्ति साधना में और वहाँ से मिलने वाले अनुभवों में और संत रामपाल जी महाराज जी से नाम दीक्षा लेने के बाद आपको क्या अंतर नजर आया?
उन संतों ने अपने मन गढ़ित मंत्र दे के हमें दे रखे थे और संत रामपाल जी महाराज ने सभी ग्रंथों में प्रमाणित ज्ञान दिया है।
क्या राधास्वामी पंथ में और दिव्य ज्योति जागरण में कोई वेद शास्त्रों का ज्ञान नहीं दिया जाता?
नहीं सर, उन्होंने मन गढ़ित देवी देवताओं के जो मंत्र दे रखे हैं।
सर आपको संत रामपाल जी महाराज जी से नाम दीक्षा लेने के बाद क्या-क्या लाभ मिला?
संत रामपाल जी महाराज से नाम लेने के बाद में सबसे बड़ा लाभ तो ये है कि मुझे वो सच्ची भक्ति मिली। और दूसरा जो मेरा एक्सीडेंट हुआ उसमें ये मानो कि मेरी मौत थी और संत रामपाल जी महाराज की दया से मैं, हाँ जी, एक्सीडेंट।
एक्सीडेंट भी हुआ? कैसे हुआ था?
मेरा जो एक्सीडेंट हुआ, मैं एक बिजली का काम करता हूँ, मोटर ठीक करने के लिए एक चक्की पर गया हुआ था। उसमें कुछ फॉल्ट ऐसा ही था कि मुझे काफ़ी टाइम लग गया। रात्रि के लगभग कोई साढ़े आठ नौ बजे का टाइम हो गया और वो मुझे घर पे छोड़ने के लिए मोटरसाइकिल पे जा रहे थे, मैं पीछे बैठा हुआ था। तो मेन रोड पे कोई पशु के आने से मोटरसाइकिल उसमें लग गया, जिससे वो अगली तरफ गिरे और मैं पिछली तरफ गिरा, मोटरसाइकिल एक तरफ गिरा। मेरे को महाराज जी संत रामपाल जी महाराज ने ऐसे बचाया कि सिर्फ मेरी ये एक उंगली ही सड़क पे लगी और बाकी सारा मेरा शरीर ऊपर है। आप ये सोच सकते हो कि जब मोटरसाइकिल से गिरे तो सारा नीचे जाना था। ये रामपाल जी महाराज की ही कृपा है।
सर, संत रामपाल जी महाराज जी जिनसे नाम दीक्षा लेने के बाद आपको इतने सारे लाभ मिले, मानसिक शांति मिली, वो संत रामपाल जी महाराज जी जो अपने अनुयायियों को इतने सारे लाभ दे रहे हैं, वो आज जेल में हैं। आप भगत समाज को क्या संदेश देना चाहेंगे कि उनसे नाम दीक्षा कैसे ली जा सकती है?
मैंने 15-20 साल जो अन्य पंथों में खराब किए हैं, उनसे कोई लाभ नहीं हुआ। मैं उन भाइयों को ये कहना चाहता हूँ कि आप संत रामपाल जी महाराज का सत्संग सुने, ज्ञान सुने, ज्ञान सुन के अपना कल्याण कराएं।
बहुत बहुत धन्यवाद।